पनी ये सड़क जगा जगा से उखड और ठस गई है ये सड़क अभी 20 दिन पहले ही बनी है जी सही सुना आपने 20 दिन पहले ही ये सड़क बनी है करीब 7 किलोमीटर तक बनी इस सड़क की लागत करीब 9 करोड रुपे बताई जा रही है और ये सड़क आर्थिक विकास योजना के अंतरकत लोग निर्माण विभाग ने बरवाई है प्रश्टाचार की फेट चड़ चुकी इस सड़क का निर्माण 4-5 महीने से चल रहा था लेकिन इस पर लेपन का काम मैई से शुरू हुआ आदा किलोमीटर छोड़ कर करीब करीब ये सड़क पूरी तरह से मुकम्मल हो चुकी है लेकिन सड़क बनाते वक्त मानकों की थजिया किस तरह से उड़ाई जा रही है ये आपके सामने है एक तरफ सड़क बनती जा रही है और दूसरी तरफ धसती और तूटकर उखड़ती जा रही है इस सड़क से घुजरने वाले स्पानिये लोग सड़क में हुए इस प्रस्टाचाल की दास्तान खुद ही सुनाते है उनका कहना है कि अगर 20 दिन में ही सड़क धस गई उखड़ गई तो फिर समझिए आगे क्या होगा ये सब जानते है जीत पूर से बैसामा जाती है ये और ये 21 दिन पहले बनाता आप इसकी हाला देख सकते हैं अगर इसकी अरे वह आप कहते हैं तो मैं अंगुल चे नाप के आपको दिखा सकता हूं कि कितना मैट्रियल अरे डला हुआ अगर आज ये इसकी हाला आता है तो बारिस के आने वाली समय में में मेरो के नहीं लगता कि बारिस तक टिक पाएगा महीं सडक को लेकर भच्टाचार का ये मामला सवार खड़े कर रहा है कि अगर भर्मा भी इसको लेकर सवार उठा रहे हैं तो महीं जिला अधिकारी सिधार नगर इस पर खटोर कारवाई करने का आश्वास अन्दे रहे हैं लेकिन मामले में लिपा पोती को देख इस मामले की लिखित चिकायद मुख्य मंत्री योगी आदित्ते नाज तक कर दी गई है। बकायदा सड़क की उस तरिये जांच कराकट ठेकेदार और विभाग के खिलाफ कारवाई की मांग की जा रही है। जबकि इस मामले में जिलादिकारी संधीव रंजन का कहना है कि मामला उनके संध्यान में आने के बाद BWD विभाग को मौके पर फेज कर चांच कराई गई। चांच में सड़क धसने की बात को सामने आई। बकाइदा पेइमेंट रोखने तक का फिक्र किया गया। दुनियर क्या कुछ कहना है दियम्स आपका। क्याकर मेरे संद्रेण में सबक्स कराई झा छो करें ब suppressडं की सड़क देव में और तो सवाल ये की दाल में कुछ काला है या फिर पूरी की पूरी दाल काली है ये सड़क धस रही है या फिर लोगों का इमार दीप कुमार यादव न्यूस वर्ड इंडिया जिधात नगर